मैं हूं मुबारक अली और आप देख रहे हैं बोलता राजस्थान। दादा के नाम से मशहूर कद्दावर कांग्रेस नेता और चूरू के सरदार शहर से विधायक Pandit_Bhanwarlal_Sharma का आज सुबह जयपुर के एसएमएस अस्पताल में निधन हो गया। सुबह सात बजकर पैंतीस मिनट पर विधायक शर्मा ने अंतिम सांस ली। पहले मेदांता हॉस्पिटल में भर्ती करवाया गया था, जहां से वे ठीक हो गए थे। सत्रह अप्रैल 1945 को सरदार शहर में जन्मे Pandit_Bhanwarlal_Sharma का पूरा जीवन राजनीति को समर्पित रहा। उन्नीस सौ बासठ में बहुत अल्प आयु में शर्मा ग्राम पंचायत जेत जेतसीसर के सरपंच चुने गए और लगातार दस वर्ष सरपंच रहे। उन्नीस सौ बयासी में सौ बयासी तक वे सरपंच रहे और उन्नीस सौ बयासी में ही पंचायत समिति सरदार शहर के प्रधान चुने गए। उसके बाद Pandit_Bhanwarlal_Sharma ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा और उन्नीस सौ पिचासी में वे लोकदल के टिकट पर विधायक चुने गए। उसके बाद जनता दल में शामिल हो गए और उन्नीस सौ नब्बे में जनता दल से विधायक चुने गए और मंत्री बने। उन्नीस सौ छियानवे के उपचुनाव में भी शर्मा ने विजयश्री हासिल की। उसके बाद उन्नीस सौ अट्ठानवे और दो हज़ार तीन में लगातार कांग्रेस के टिकट पर विधायक चुने गए। उसके बाद दो हज़ार तेरह और दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह में खास तौर से कांग्रेस बिल्कुल सिमट गई थी। इक्कीस विधायक कांग्रेस के चुने गए थे, उनमें भी शर्मा जीत कर आने वालों में शामिल थे। कई बार कांग्रेस की सरकार नहीं बनी, लेकिन शर्मा अपने विधानसभा क्षेत्र से बड़े अंतर से जीतकर विधायक बने। एक बार भैरू सिंह शेखावत के समय में भी शर्मा पर सरकार को अस्थिर करने के आरोप लगे। वो बेबाक और एक प्रभावी छवि के इंसान थे, तो भैरू सिंह शेखावत के समय में सरकार को अस्थिर करने के उन पर आरोप लगे और एक बार सरकार बचाने वालों में भी वो शामिल रहे। दो हज़ार बीस में वर्तमान मुख्यमंत्री अशोक गहलोत के बागी विधायकों के गुट में विधायक शर्मा शामिल रहे और सुलह होने पर जयपुर में सबसे पहले आकर अशोक गहलोत से मिले और फिर उन्होंने मीडिया से कहा कि मैंने अपनी बात अशोक गहलोत से कह दी है और अब कोई नाराजगी नहीं है। बेबाकी, शालीनता, अपनत्व और भाईचारा का पाठ पढ़ाने वाले दादा पूरे जीवन, दादा का पूरा जीवन राजनीतिक उठापटक से भरा रहा। बचपन से लेकर अंतिम समय तक वो जनप्रतिनिधि रहे और निधन के समय भी अभी वो सरदार शहर से विधायक हैं। उनके घर आने वाला व्यक्ति कभी भूखा नहीं जाता था। जयपुर में भी खास तौर से अस्पताल में आने वाले लोगों की मदद में आगे रहते थे और सरदार शहर को अपना परिवार मानते थे। परिवार में चार बच्चे बताए जाते हैं, उनमें उनके बेटे अनिल शर्मा राजनीति में सक्रिय हैं और वर्तमान में उनको राजनीतिक नियुक्ति भी मिली हुई है। निश्चित रूप से सिद्धांतों की राजनीति करने में शर्मा हमेशा याद किए जाते रहेंगे। बोलता राजस्थान के इस बुलेटिन में इतना ही। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। हमारे साथ जुड़ने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।